रोम पोप का मधेपुरा गोप का यह कहावत सालों से चलती आ रही है और ये कहावत मधेपुरा की राजनीति में यादवों के दबदबा के कारण चर्चा में रहा है। एक बार फिर से मधेपुरा गोप का होने जा रहा है, एक बार फिर से मधेपुरा यादवमय होने जा रहा है, जहां लाखों यादव देश भर से जुटेंगे। मधेपुरा में यादव जाति के नेता हो, अभिनेता हो, खिलाड़ी हो, डॉक्टर हो या इंजीनियर हो, किसी भी क्षेत्र में यादव समाज का झंडा बुलंद कर रहे हैं, उनका स्वागत किया जाएगा। क्या होने वाला है, क्या है पूरी खबर, आपको विस्तार से बताते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आप हमारे खबर को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। एक बार फिर से मधेपुरा यादव में होने जा रहा है। एक बार फिर से सालों पुरानी कहावत को दोहराया जाएगा, रोम पोप का मधेपुरा गोप का। दरअसल 27 नवंबर को मधेपुरा में अखिल भारतवर्षीय yadav mahasabha द्वारा स्थापना के 100 साल पूरे होने पर शताब्दी शुभारंभ समारोह सह महासम्मेलन का आयोजन किया गया है। इसमें लाखों के तादाद में देश भर के यादव समाज के लोग भाग लेंगे। यह आयोजन मधेपुरा के बीएन मंडल स्टेडियम में होने जा रहा है, जहां लाखों लोगों के बैठने की तैयारी जोरों पर चल रही है। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए देश भर के यादव समाज के नेता, कलाकार, खिलाड़ी आ रहे हैं। इस यादव महासम्मेलन के मुख्य अतिथि के रूप में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को न्योता दिया गया है। साथ ही बिहार सरकार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, साथ ही वन पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव भी शामिल होंगे। इस यादव महासभा में कई यादव समाज के कलाकार भी शामिल होने आ रहे हैं। इस यादव महासभा के समा को बांधने के लिए अभिनेता गायक खेसारी लाल यादव, टुनटुन यादव, अनुपमा यादव, छोटू छलिया भी मौजूद रहेंगे। इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए यादव समाज के कई नेताओं को न्योता दिया गया है, जैसे भाजपा नेता सांसद रामकृपाल यादव, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, भाजपा विधायक नंदकिशोर यादव, रामचंद्र पूर्वे, श्याम रजक। yadav mahasabha शताब्दी समारोह के पदाधिकारियों ने बताया कि इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य है यादव समाज को एक करना और साथ ही तीन बड़ी मांग को रखना। सबसे पहला मांग है अहीर रेजिमेंट का गठन किया जाए, जो सालों से मांग किया जा रहा है। दूसरी मांग है मंडल कमीशन की सिफारिश को पूर्ण रूप से लागू करना। तीसरी मांग है राष्ट्रीय स्तर पर जाति जनगणना कराना। इन तमाम बिंदुओं पर चर्चा होगी और इन तीनों मांगों को सरकार के समक्ष रखा जाएगा।
और जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी तय करना। बिहार में जाति गणना के बाद यादवों की संख्या का पता चला है जो 14 प्रतिशत से ज़्यादा हैं। अब इसी तरह केंद्र सरकार से मांग करेंगे पूरे देश में जाति गणना हो और इसको लेकर सड़क से सदन तक आवाज़ उठाई जाएगी। साथ ही अहीर रेजिमेंट की मांग सालों से की जा रही है, इसको लेकर कई बार यादव समाज के लोग सड़कों पर भी उतरे, लेकिन सरकार नहीं सुन रही है। अब इस महासभा के जरिए सरकार के कानों तक बात को पहुंचाई जाएगी। जो तीन मुख्य मांग है वो मांग मनवाई जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से बिहार में जाति आधारित गणना हुई, जाति गणना के बाद यादवों की जनसंख्या पता चला है। अब तमाम जो देखिए जातियां उनको आरक्षण दिया जा रहा है, जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी सुनिश्चित कराई जा रही है। तो इसी क्रम में देखिए केंद्र सरकार से अब yadav mahasabha के जरिए तमाम जो यादव नेता जुटेंगे, दबाव बनाया जाएगा और केंद्र सरकार से कहा जाएगा जाति आधारित गणना किया जाए, यानी जनगणना किया जाए और जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी सुनिश्चित किया जाए। और देखिए बड़ी बात है, इस आयोजन को लेकर पप्पू यादव जो जाप सुप्रीमो हैं वो जोरों शोरों से लगे हुए हैं। इस खास दिन का इंतजार सभी लोगों का है, क्योंकि जी देखिए पप्पू यादव शुरू से ही मधेपुरा की राजनीति करते रहे हैं और वहां से कई बार सांसद रहे हैं, लेकिन फिर से अब 2024 की राजनीति में और मधेपुरा की राजनीति में फिर से सक्रिय होने जा रहे हैं पप्पू यादव। ऐसे में ये आयोजन पप्पू यादव के लिए भी खास होने जा रहा है। देखना होगा इस कार्यक्रम के सफल होते ही क्या कुछ नजर आता है या फिर इस कार्यक्रम के खत्म होते ही क्या नज़ारा देखने को मिलता है मधेपुरा की राजनीति को लेकर के, क्योंकि मधेपुरा की राजनीति एक अलग तरह की राजनीति होती रही है। शुक्रिया।